हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल AVIATIONJAGAT में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं EHSI के बारे में, electronic horizontal situation indicator के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में हम पूरा एक्सप्लेन करने वाले इस वीडियो में। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले अगर चैनल पर ना प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, सपोर्ट कर लेना। तो EHSI आखिर है क्या? EHSI जो है एक इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले है जो कि CRT से बना हुआ होता है, और ये क्या करता है, यह एक प्रकार का एक डायनेमिक डिस्प्ले है और जो एयरक्राफ्ट के प्लान भी होता है, जो उनका I L S, V O R, map plan, ये सारे इंफॉर्मेशन जो है EHSI में ही रिप्रेजेंट किए जाते हैं। लाइक वेदर रडार की जो भी इंफॉर्मेशन होती है, ये सारे के सारे ही EHSI में रिप्रेजेंट किए जाते हैं। तो भी इस, यहाँ, यहाँ पर आपको सभी जितने भी मोड्स हैं, इसको जितने भी इसके डिस्प्ले है, इनको एक्सप्लेन में बताने वाला हूँ। जनरली जो है चार डिस्प्ले में EHSI को बांटा गया है, जिसमें में से पहला है मैप, दूसरा प्लान, तीसरा I L S and चौथा वी ओ आर। मैप के बारे में यहाँ पर बात करते हैं। Map mode display represent flight plan data program into F M C. इसके साथ साथ जो है B O R, D M E station, airport and identification letter जितने भी हैं, ये सभी के सभी फ्लाइट मैनेजमेंट जो कंप्यूटर होता है, एफ एम सी होता है, उसी की हेल्प से ऐड किए जाते हैं। जो भी हमें वे पॉइंट ऐड करना होता है, सभी के सभी जो एफ एम सी के हेल्प से ऐड किए जाते हैं। जो यहाँ पर एयरक्राफ्ट का सिंबल लाइक ई ए डी आई में था, मिडिल में रहता था, तो यहाँ पर एयरक्राफ्ट का सिंबल जो है डाउन साइड नीचे की तरफ रहता है, मिडिल में ही। और उसमें क्या था, उसमें जो है बिल्कुल सेंटर में था, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल नीचे रहता है, सेंटर में ही। तो यहाँ पर कुछ सिम्बल्स हैं जिसका आप ध्यान रखना होगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं जो पहला सिंबल है यह है वे पॉइंट के लिए, दूसरा है एयरपोर्ट के लिए, तीसरा सिंबल है यह है नेविगेशन एड्स के लिए, चौथा है wind speed. Like wind speed क्या होगी उसको इस तरीके से हम रिप्रेजेंट करेंगे। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर सिंबल्स है। अब हम आते हैं अपने मैप मोड के बारे में। यहाँ पर मैप मोड थोड़ा आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ क्या होता है मैप मोड आखिर। The map mode जो है दोस्तों दो पार्ट में बांटा गया है। फर्स्ट पार्ट में जो है यहाँ पर प्रिडिक्शन इंफॉर्मेशन रखे गए हैं, लाइक करंट ग्राउंड स्पीड क्या है, लेटरल एक्सेलरेशन क्या होता है। Current ground speed and lateral acceleration means like speed मतलब समझिए क्या स्पीड है एयरक्राफ्ट की, एंड लेटरल एक्सेलरेशन में ये देखा जाता है कि लाइक नेक्स्ट थर्टी, सिक्सटी, नाइन्टी सेकेंड में हमारा एयरक्राफ्ट कहाँ पर पहुँचा रहेगा। लाइक कुछ इस तरीके से टाइम के फॉर्म पर यहाँ पर चेक किया जाता है मैप मोड में। और जो है फ्लाइट क्रू जो है इजीली आइडेंटिफाई कर सकता है, अगर उसे कुछ भी चेंज करना है तो F M C flight management computer की हेल्प से वो चेंज भी कर सकता है। चलिए अब दूसरी बात करते हैं जो कि सेकंड प्रिडिक्शन होता है, वो है रेंज, रेंज बाय अल्टीट्यूड, मतलब कि एक निश्चित अल्टीट्यूड के बाद हमारे एयरक्राफ्ट कितनी रेंज तय कर लेगा और किस पोजीशन पर पहुंचेगा, ये भी जो है सेकंड इन्फॉर्मेशन होती है जो कि EHSI द्वारा EHSI के मैप मोड में दिया जाता है। जो इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने यहाँ पर आपको बताया।
अब दोस्तों बात, बात हम करते हैं यहाँ पर प्लान के बारे में कि प्लान मोड में क्या होता है, जो प्लान वाला जो डिस्प्ले होता है उसमें क्या होता है। इसमें जो है एयरक्राफ्ट की हेडिंग क्या होगी, एयरक्राफ्ट का हमारा ट्रैक क्या है, इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दी जाती है प्लान मोड में। लाइक जो भी एयरक्राफ्ट का ट्रैक है, जो हमारे डेस्टिनेशन है, जहाँ पर भी जाना होता है, तो सबसे पहले एक प्लान बना लिया जाता है कि क्या क्या रूट्स होंगे, किन किस को वी ओ आर स्टेशंस को फॉलो करके जाना है, और सभी के सभी इस डिस्प्ले के अंतर्गत आता है प्लान के। चलिए नेक्स्ट के बारे में बात करते हैं जो कि है V O R. V O R V O R display में लाइक थ्री सिक्सटी डिग्री में होता है। इसमें जो है एक रेफरेंस लाइन होती है और एक जो है वेरिएबल लाइन होती है, जो कोई आपको डिस्प्ले में ही शो होगा। तो रेफरेंस एंड वेरिएबल, वेरिएबल क्या हो गया हमारा एयरक्राफ्ट का पोजीशन, रेफरेंस मीन्स हमें का जाना कहाँ पर है। तो वेरिएबल एंड एयरक्राफ्ट के बीच एंड रेफरेंस सिग्नल के बीच में जो एंगल बनेगा, लाइक वेरिएबल है वो चेंज हो रहा है कंटिन्यूस, एंड रेफरेंस जो है हमारा एक मतलब फिक्स है कि इसी ही रूट पर, इसी स्टेशन पर जाना है। तो इन दोनों के बीच का जो हमारा एंगल होगा उतना ही एंगल चाहिए होगा हमारे एयरक्राफ्ट को उस तरफ जो है मोड़ने के लिए। लाइक अगर आप आसान भाषा में बोले तो कुछ इस तरीके से। तो बियरिंग भी इसको हम बोलते हैं एविएशन की लैंग्वेज में। तो हमारी बियरिंग क्या है उसको हम यहाँ से वी ओ आर से ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं वी ओ आर डिस्प्ले से। हाँ, अगर अगला अपना बात, बात करें कि नेक्स्ट क्या होता है, तो नेक्स्ट होता है तो दोस्तों I L S mode. I L S mode में क्या होता है, इसमें जो है आप मार्कर को देख सकते हैं, यहाँ पर ग्लाइड स्लोप को देख सकते हैं, और इसके साथ साथ जो है वेदर इन्फॉर्मेशन भी इसी में ही जो है दिया जाता है। I L S mode में बेसिकली क्या होगा, मार्कर रहेगा। लाइक मैंने ऑलरेडी बताया हुआ कि मार्कर ई ए डी I में भी रहता है, जो मैं बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर भी रहता है मार्कर एंड ग्लाइड स्लोप, ये दोनों ही। तो मार्कर की हेल्प से क्या जानोगे कि आउटर मार्कर है, middle marker and inner marker है। लाइक आउटर मार्कर का रेंज हो गया like three to seven mile, और कहीं कहीं थ्री पॉइंट नाइन किलोमीटर भी लिखा हुआ रहता है। मिडिल मार्कर का हो गया हमारा पंद्रह सौ feet something, and inner marker क्या होता है, जो कि हमारा एयरक्राफ्ट के रनवे को टच करने का जो पॉइंट है वो होता है हमारा इनर मार्कर। तो मार्कर भी वहाँ पर दिखाया जाता है। ग्लाइड स्लोप क्या है, ग्लाइड स्लोप है दोस्तों कि लाइक हमारा एयरक्राफ्ट कितने एंगल पर जो है उसका, लाइक आप बोल सकते हो वर्टिकल गाइडेंस के लिए होता है ग्लाइड स्लोप, कितने एंगल पर हमारे एयरक्राफ्ट को लैंड करना है वो भी यहीं पर ही शो होता है हमारे EHSI के I L S mode में। और जनरली वो एंगल होता है थ्री डिग्री का, जो कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो दोस्तों I hope आपको थोड़ा बहुत एक आइडिया जरूर यहाँ पर लगा होगा कि क्या क्या चीज़ें थी हमारे EHSI में, electronic horizontal situation indicator में। I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। चैनल पर नए प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, सपोर्ट कर लेना। Thank you friends for watching my video.